दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया ने बेईमानी कर जीता मैच, लेकिन भारत को पॉइंट्स टेबल में करवा दिया बड़ा फायदा। अब टीम इंडिया को एक एक कर मिली बड़ी बड़ी खुशखबरियां, पाकिस्तान तो हो गई बाहर। तो दोस्तों यहां पर आखिरकार ऑस्ट्रेलिया की जीत के बाद पॉइंट्स टेबल कैसी दिखती है, क्या समीकरण बन रहे हैं, भारत को मिले लाभ, वो सब बताएंगे, तो अंत तक वीडियो को जरूर देखना। लेकिन उससे पहले अगर तुम भी चाहते हो कि भारतीय टीम फाइनल खेले ICC T20 world cup का, तो वीडियो को जरूर लाइक करना। तो चलिए अब शुरू करते हैं। दोस्तों ICC T20 world cup अब अपने अंतिम चरण पर आ चुका है और जैसे आगे मुकाबले बढ़ रहे हैं उसी हिसाब से पॉइंट्स टेबल के समीकरण में बड़े बदलाव और उलटफेर देखने के लिए मिल रहे हैं। तो वहीं हम आपको बता दें कि अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया सुपर 12 का 38वां मुकाबला बेहद ही यादगार मुकाबलों में से एक रहा, जहां अफगानिस्तान की टीम अगर जीत जाती तो आज ऑस्ट्रेलिया की टीम का पत्ता साफ हो जाता पॉइंट्स टेबल में से। लेकिन यहां तो ऑस्ट्रेलिया की जीत के बाद उल्टा पॉइंट्स टेबल के समीकरणों में ऐसा बदलाव हुआ कि बाद तक के समीकरण जानकर आपको भी यकीन नहीं होगा। दरअसल दोस्तों ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के बीच हुआ मुकाबला एडिलेड में खेला गया और इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने 20 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पर 168 रन बनाए थे, जहां अफगानिस्तान की टीम को 169 रनों का लक्ष्य मिला था। एक समय पर तो उम्मीदें लग रही थी कि अफगानिस्तान की टीम इस मुकाबले को अंतिम ओवर में जीत जाएगी, क्योंकि यहां इब्राहिम जादरान और गुलबदीन नाइब के बीच में एक अच्छी साझेदारी पनप रही थी। लेकिन इस साझेदारी को तोड़ने का काम किया ग्लेन मैक्सवेल ने, जहां उन्होंने गुलबदीन नाइब को शानदार रन आउट कर अफगानिस्तान को यह बड़ा झटका जैसे ही दिया, उसके बाद एक के बाद एक लगातार अंतराल पर विकेट गिरते चले गए। हालांकि फिर अंतिम ओवर में rashid khan ने भले ही 23 गेंदों में अंतिम के कुछ ओवरों में rashid khan ने भले ही 23 गेंदों में 48 रनों की धुआंधार पारी खेली और अपनी इस पारी में उन्होंने 3 चौके और 4 बड़े छक्के लगाए। लेकिन दोस्तों rashid khan की यह पारी मैच जिताने में सक्षम नहीं थी, जिसके चलते ऑस्ट्रेलिया की टीम यहां 4 रन से इस मुकाबले को जीत गई। तो वहीं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की शानदार जीत के बाद पॉइंट्स टेबल के समीकरण अब बदल चुके हैं और आप सभी जैसा कि यहां पर देख सकते हो कि ग्रुप 1 की पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर न्यूजीलैंड की टीम ही बरकरार है, जो कि पहले ही T20 विश्व कप में क्वालिफाई करने वाली इकलौती टीम भी बन गई है। लेकिन दोस्तों यहां हम आपको बता दें कि न्यूजीलैंड की टीम ने 5 मुकाबले T20 विश्व कप में खेले, 3 मैच इन्होंने जीते और एक में इनको हार का सामना करना पड़ा। हालांकि पूरी दुनिया के सबसे अच्छे नेट रन रेट के साथ न्यूजीलैंड ने 7 पॉइंट हासिल किए और इसीलिए उनको पहले नंबर पर शुमार किया गया। और दोस्तों न्यूजीलैंड के अलावा अब दूसरे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया की टीम आ चुकी है, जिसने 5 ही मुकाबले खेले हैं, 3 में इनको जीत मिली है, एक में हार का सामना करना पड़ा और एक मुकाबला बारिश के चलते रद्द हो गया था। लेकिन दोस्तों इनके पॉइंट तो 7 है, हालांकि इनका जो नेट रन रेट है वो -0.1 है और इसी वजह से ऑस्ट्रेलिया की टीम भले ही मुकाबला आज जीत गई है, लेकिन अब वो इंतजार कर रही है कि इंग्लैंड की टीम श्रीलंका के खिलाफ मुकाबले को हार जाए और जिसके चलते इंग्लैंड के पॉइंट रह जाए मात्र 5, जो कि तीसरे नंबर पर बरकरार है Points Table में, जैसा कि आप देख सकते हो 4 मैच खेलकर, और श्रीलंका की टीम चौथे नंबर पर है। और अगर दोस्तों यहां से श्रीलंका जीत गई तो वो तो क्वालिफाई करने वाली है नहीं, लेकिन इंग्लैंड की टीम आसानी से क्वालिफाई कर जाएगी अगर उसने श्रीलंका को हरा दिया। तो दोस्तों यहां पर ऑस्ट्रेलिया को जीत के बाद खुशखबरी तो मिल गई है, लेकिन एक दुख भरी खबर उसके लिए यही है कि इंग्लैंड और श्रीलंका का मुकाबला जो कि कल खेला जाएगा। तो वहीं दोस्तों पांचवें नंबर पर इस लिस्ट में आयरलैंड की टीम है जिनके 3 ही पॉइंट हैं, और छठे नंबर पर आती है अफगानिस्तान की टीम जिनके 5 पॉइंट हैं और 2 मैच इनके बारिश के चलते रद्द हो गए थे, एक भी मुकाबले में जीत नहीं मिली और 2 पॉइंट इनके रहते हैं। वहीं बात कर लें अगर ग्रुप 2 की Points Table के बारे में, तो दोस्तों ग्रुप 2 की Points Table में भी चमत्कारी बदलाव देखने के लिए मिल रहा है। दरअसल दोस्तों यहां पर ग्रुप 2 की Points Table में भारत की टीम अभी भी पहले नंबर पर बरकरार है, जहां भारत ने 4 मुकाबले खेले हैं, 3 में इनको जीत मिली है, 1 में हार का सामना करना पड़ा और 6 पॉइंट्स टीम इंडिया के है। और अगला मुकाबला अगर भारत जीत जाती है तो वो पहले नंबर पर यहां समाप्त करेगी Points Table में। लेकिन दोस्तों यहां पर अगर ये देखने वाली बात होगी कि अब सेमीफाइनल मुकाबला जो भारत का होगा वो न्यूजीलैंड की टीम के खिलाफ होने वाला है या ऑस्ट्रेलिया या फिर इंग्लैंड के। लेकिन दोस्तों हमारी माने तो ऐसा लगता है कि इंग्लैंड की टीम आसानी से क्वालिफाई कर जाएगी सेमीफाइनल के लिए श्रीलंका को हराकर, और भारत का जो सेमीफाइनल मुकाबला होगा वो इंग्लैंड की टीम के खिलाफ ही खेला जाएगा। तो वहीं बात करें अगर साउथ अफ्रीका की, तो दोस्तों यहां पर साउथ अफ्रीका और पाकिस्तान की टीम के बीच अभी भी जंग जारी है, जहां इस दौरान साउथ अफ्रीका की टीम अगर सेमीफाइनल में क्वालिफाई पहले नंबर पर कर जाती है अगला मुकाबला नीदरलैंड के खिलाफ जीतकर, तो यहां पर वो इंग्लैंड या न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया में से किसी एक के साथ भिड़ेगी। और दोस्तों पाकिस्तान की उम्मीदें भी अभी जिंदा हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने 4 मुकाबले खेले हैं, 2 में जीत मिली है, 2 में इनको हार का सामना करना पड़ा। और अगर भारत अगला मुकाबला के खिलाफ हार जाता है तो यहाँ पाकिस्तान की टीम अगर अगला मुकाबला बांग्लादेश के खिलाफ जीत जाती है तो वो अपने 6 पॉइंट लेकर क्वालिफाई कर देगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पाकिस्तान के सेमीफाइनल में जाने के मौके अभी बचे तो हुए हैं, लेकिन वो काफी लिमिटेड हैं। तो ऐसे में दोस्तों बांग्लादेश, जिम्बाब्वे और नीदरलैंड यहाँ Points Table से बाहर है। बाकी दोस्तों अब आप सभी की क्या राय है Points Table देखने के बाद, और आपके अनुसार इस साल T20 विश्व कप का फाइनल मुकाबला क्या भारत पाकिस्तान के बीच खेला जाएगा? आप अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा।